स्टूडेंट्स, आप अब तक जिस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे वो प्रोजेक्ट अब आज दिखने में कुछ ऐसा होगा, यानी कि हम उसी प्रोजेक्ट को आगे कंटिन्यू करेंगे और उसको इस तरह से डिजाइन करेंगे। अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी तो आप पिछली वीडियोस जा करके देख के आइए, क्योंकि ये वीडियो आपको तभी समझ में आएगी जब आप मुझे इस सीरीज में शुरुआत से फॉलो करते आ रहे हैं। इस वीडियो में मैंने बहुत ही आसान तरीके से इस डिजाइन को क्रिएट करके दिखाया है। तो अब हम बिना टाइम को वेस्ट किए इस डिजाइन को क्रिएट करते हैं।
हेलो एवरीवन, React JS सीखने की इस सीरीज़ में आज ये हमारा वीडियो नंबर 7 है। पिछली वीडियो में हमने यहाँ तक काम किया था। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो पहले वो वाली वीडियो देखिए, उसके बाद इस वीडियो को कंटिन्यू कीजिए। तो स्टूडेंट्स, पिछली वीडियो में हमने यहाँ तक मेन्यू बार की फंक्शनलिटी को क्रिएट किया था और अब इस वीडियो में हम आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर देखिए, ये जो कंपनी नेम है, मैं चाहता हूँ कि इसके आगे कंपनी का लोगो भी डिस्प्ले हो। तो ये किस तरह से होगा इसको समझते हैं। देखिए यहाँ पर ये जो पब्लिक नाम का फोल्डर है, इस फोल्डर के अंदर मैंने एक इमेज को कॉपी करके रखा है जिसको मैं लोगो के रूप में डिस्प्ले करना चाहता हूँ। ये देखिए, ये है ना logo.png, इसको मैंने पब्लिक फोल्डर के अंदर कॉपी पेस्ट किया है। अब मैं इस लोगो को यहाँ पर डिस्प्ले करना चाहता हूँ, तो ये किस तरह से होगा इसको समझते हैं। आपको याद होना चाहिए मैंने cmp.json नाम से एक फाइल क्रिएट की थी। यहाँ पर ये देखिए cmp.json, जिसके अंदर कंपनी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन थी, जैसे कि कंपनी का नेम, कंपनी की वेबसाइट। तो कंपनी से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको हम यहाँ पर रखेंगे। अब मैं लोगो डिस्प्ले करवाना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक प्रॉपर्टी क्रिएट करूँगा लोगो के नाम से, कॉलन, और यहाँ पर मैं उस लोगो को डिफाइन करूँगा। जैसे कि हमारा लोगो कहाँ पर है, यहाँ पब्लिक फोल्डर के अंदर है, तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिख दूंगा logo.png। और ये जो मैंने logo.png लिखा है इसके आगे मैं इस तरह से पब्लिक नहीं लिखूंगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसको पब्लिक फोल्डर में रखा है, तो हम इसको डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं वापस से जाता हूँ हेडर की फाइल में, जहां पर वो Different Developer लिखा हुआ है। तो Different Developer कहाँ पर लिखा हुआ है, ये देखिए, ये है हेडर का कोडिंग, और यहाँ पर कंपनी नेम डायनेमिकली प्रिंट हो रहा है। मुझे कंपनी नेम से ठीक पहले लोगो चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर पहले इस कोड को थोड़ा सा अरेंज कर लूँगा। अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ img element को। HTML में इमेज के लिए हम img का यूज़ करते हैं। src, और src के अंदर मैं लिखूंगा cmp यानी कि company.logo। आप अगर चाहो तो इसकी विड्थ भी यहाँ पर डिफाइन कर सकते हो। मैंने लिखा width equal to 35, और ये img empty element tag है, तो मैं इसको यहाँ पर इस तरह से क्लोज कर दूंगा। अब मैं करता हूँ इस फाइल को रन। तो देखिए स्टूडेंट्स, मुझे ये लोगो यहाँ पर कुछ इस तरह से मिला। अब मैं चाहता हूँ कि इस लोगो और ये जो Different Developer लिखा हुआ है इसके बीच में थोड़ी सी स्पेस हो। तो फिलहाल मैं क्या करूँगा, ये जो कंपनी नेम लिखा हुआ है यहाँ पर जो Different Developer, इसके पहले ही मैं यहाँ पर सिंगल स्पेस को डिफाइन कर देता हूँ। सेव और रन। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए अब यहाँ पर थोड़ी सी स्पेस है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हम अपने इस प्रोजेक्ट में गूगल फॉन्ट को किस तरह से ऐड करते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे सर्च करोगे गूगल फॉन्ट्स और यहाँ से इस लिंक को ओपन करोगे और जो भी फॉन्ट्स आपको यहाँ से पसंद है उसको आप सिलेक्ट कर लोगे। जैसे कि इस वक्त मैंने यहाँ से सिलेक्ट किया सोर्स सेंस प्रो। अब इसके अंदर आपको कौन सी स्टाइल पसंद है उसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर लोगे। तो मैंने यहाँ से लाइट 300 को सिलेक्ट किया। उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इंपोर्ट पे क्लिक करके ये जो लिंक यहाँ पे जनरेट हुई है इसको मैं कर लूँगा कॉपी। तो स्टाइल के अंदर जितना भी कोड लिखा हुआ है इसको आप यहाँ से कॉपी कर लोगे। अगर आपको ये वाली विंडो नहीं दिखाई दे रही तो आप इस बॉक्स पे क्लिक करोगे तो आपको ये वाली विंडो दिखाई जाएगी। ठीक है, तो मैंने इंपोर्ट के अंदर स्टाइल का कोड कॉपी कर लिया। अब मैं इसको पेस्ट कहाँ पे करूँगा, जहाँ पर हमारी जो मेन CSS की फाइल होगी। जैसे कि ये देखिए, ये है index.css। अगर इसके अंदर मैं इस कोड को पेस्ट कर देता हूँ, इसका मतलब है कि अब पूरे प्रोजेक्ट में मैं कहीं पर भी इन फॉन्ट्स का यूज़ कर सकता हूँ। अब मुझे मेन्यू बार के अंदर फॉन्ट स्टाइल चेंज करनी है, तो हमारा मेन्यू बार कहाँ पर है, यहाँ पर है। लेकिन ये तो header.jsx की फाइल है, हमने हेडर के लिए अभी तक कोई CSS की फाइल तो क्रिएट की नहीं। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक header.css की फाइल क्रिएट करूँगा। जहाँ पर हेडर का कंपोनेंट मैंने क्रिएट किया है उसके अंदर ये देखिए सिर्फ header.jsx है। मैं यहाँ पे हेडर पर राइट क्लिक करूँगा और मैंने किया न्यू फाइल पे क्लिक, header.css। इस फाइल को मैं सबसे पहले हेडर की JSX file में इंपोर्ट कर लूँगा, इंपोर्ट header.css, और इसके आगे मैं इस तरह से फोल्डर को डिफाइन कर दूंगा। अब देखिए स्टूडेंट्स, मुझे इस मेन्यू के अंदर उस फॉन्ट स्टाइल को ऐड करना है। तो ये मेन्यू हमें कहाँ से मिल रहा है, इस वाली लाइन से। तो देखिए यहाँ पर ऑलरेडी CSS का एक क्लास नेम मौजूद है, nav-link। मैं इसी को करता हूँ कॉपी, header.css में करूँगा इसको पेस्ट। इसके आगे मैं डॉट लगा देता हूँ क्योंकि ये क्लास नेम है। उसके बाद इसके अंदर मुझे क्या लिखना है, तो इसके अंदर मुझे यहाँ से इस फॉन्ट फैमिली को कॉपी करना है, सोर्स सेंस प्रो। मैंने किया इसको कॉपी और यहाँ पर हो गया पेस्ट। देखिए यहाँ पर दो फॉन्ट फैमिली है। अगर किसी रीजन से मान लो कि इस फॉन्ट फैमिली ने काम नहीं किया तो उस कंडीशन में ये वाली फॉन्ट फैमिली चल जाएगी। मैंने किया इसको सेव और रन। तो देखिए यहाँ पर वो फॉन्ट ऐड हो गए। अब मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा बोल्ड बना देता हूँ। मैंने लिखा फॉन्ट वेट बोल्ड।
और फॉन्ट साइज 16 पिक्सल। तो देखिए ये मेन्यू हमें इस तरह से देखने को मिला। मैं काम करता हूँ कंपनी नेम को भी बोल्ड कर देता हूँ। तो कंपनी नेम कहाँ पर है, यहाँ पर। ये जो मैंने लिखा है ना cmp.name, इसी के अंदर डायनेमिकली कंपनी नेम प्रिंट हो रहा है। तो देखिए इस लिंक के अंदर भी एक क्लास नेम मौजूद है। मैं करता हूँ इसको कॉपी और यहाँ पर पेस्ट। मैंने लिखा फॉन्ट वेट बोल्ड। तो देखिए ये कंपनी नेम भी यहाँ पे बोल्ड हो गया। अब स्टूडेंट्स इतना करने के बाद इस मेन्यू बार में ये जो सबसे लास्ट में मेन्यू है कॉन्टैक्ट अस, अगर आप इसको बटन के रूप में दिखाना चाहते हो तो ये किस तरह से होगा, इसको देखिए। ये जो मेन्यू की कोडिंग है, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ btn btn hyphen primary और करता हूँ इसको सेव, तो यहाँ पर क्या होगा कि जितने भी मेन्यूज है सर्विसेज के अलावा इन सब में बटन ऐड हो जाएगा। लेकिन मुझे इन सब में ऐड नहीं करना, मुझे सिर्फ कॉन्टैक्ट अस में ही बटन को ऐड करना है। और यहाँ पर एक समझने वाली बात यह भी है कि सर्विसेज के अंदर बटन ऐड क्यों नहीं हुआ, क्योंकि सर्विसेज के लिए हमने यहाँ पर एक अलग से कंपोनेंट क्रिएट किया है। फिलहाल हम इस बात पे फोकस करते हैं कि सिर्फ हमें कॉन्टैक्ट अस के अंदर बटन को ऐड करना है, तो ये किस तरह से होगा। अगर मैं यहाँ पर डायरेक्ट इस तरह से btn primary लिख दूंगा तो ये सभी बटन्स में अप्लाई हो जाएगा। तो अब मैं ऐसा क्या कोड करूंगा कि जिससे सिर्फ कॉन्टैक्ट अस में ही ऐड होगा। तो देखिए सबसे पहले तो ये जो एक्स्ट्रा ऊपर की तरफ ये फाइल्स है इसको मैं क्लोज कर देता हूँ, जिसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो menu.json है जिसके अंदर मैंने सभी मेन्यूज की कोडिंग की है, इसके अंदर ये है कॉन्टैक्ट अस, तो इसी के अंदर मुझे बटन को ऐड करना है। तो मैं यहाँ पर एक प्रॉपर्टी क्रिएट करता हूँ, आप कुछ भी नाम दे सकते हो। मैंने लिखा btn और इसकी वैल्यू को मैंने कर दिया ट्रू। अब मैं इस लाइन को करूंगा यहाँ से कॉपी और इसके अलावा जितने भी यहाँ पर मेन्यूज है सबके अंदर मैं btn को पेस्ट कर दूंगा और इनकी वैल्यूज होगी फॉल्स। ठीक है, मैंने इसको यहाँ से किया कॉपी। मैं जल्दी से सब में बटन की वैल्यूज को फॉल्स कर देता हूँ। और ये जो सर्विसेज का ड्रॉप डाउन मेन्यू है इसके अंदर भी आप बटन की वैल्यू को फॉल्स करोगे और इसके अंदर जो हमने ड्रॉप डाउन क्रिएट किया था उसमें भी आप बटन को फॉल्स करोगे। यहाँ पर भी, यहाँ भी और यहाँ पर भी। अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस के अलावा जितने भी मेन्यूज है, चाहे वो ड्रॉप डाउन के अंदर हो या बाहर हो, सबके अंदर बटन की वैल्यू क्या है, फॉल्स, सिवाय कॉन्टैक्ट अस के। तो यहाँ पर हमारे कॉन्टैक्ट अस सबसे अलग हो गया क्योंकि इसके अंदर बटन की वैल्यू ट्रू है। अब मैं जाऊंगा header.jsx की फाइल में और यहाँ पर मैं टेम्पलेट लिटरल का यूज कर लूंगा और इसके अंदर मैं एक कंडीशन पास करूंगा। कंडीशन पास करने के लिए यहाँ पर मैं जावास्क्रिप्ट के टर्नरी ऑपरेटर का यूज करूंगा और यहाँ पर मैं लिखूंगा data dot sent dot btn। तो ये जो बटन प्रॉपर्टी है वो हमें कहाँ से मिल रही है, इस डेटा के अंदर से सेंड को एक्सेस करके मैं बटन तक पहुंच रहा हूँ। ठीक वैसे ही जैसे मैंने मेन्यू का URL और मेन्यू के टाइटल को यहाँ से फैच किया था, वैसे ही अब मैं बटन को भी इसी तरह से फैच करूंगा। तो यहाँ पर मैं टर्नरी ऑपरेटर के अंदर लिखता हूँ, अगर बटन की वैल्यू ट्रू है तब क्या होना चाहिए, CSS की ये वाली वैल्यू एक्सेस होगी। मैंने लिखा nav hyphen link btn btn hyphen primary। लेकिन अगर ये कंडीशन फॉल्स है उस वक्त मैं यहाँ पर लिखता हूँ कॉलन CSS की ये वाली वैल्यू एक्सेस होगी nav hyphen link। तो देखिए स्टूडेंट्स, क्लास नेम के अंदर मैंने क्या किया, टेम्पलेट लिटरल का यूज किया और इसके अंदर मैंने एक टर्नरी ऑपरेटर को पास कर दिया। अगर ये मौजूद है, यानी कि अगर बटन की वैल्यू ट्रू है तब ये वाली वैल्यू एक्सेस होगी, अदरवाइज फॉल्स होने पर ये वाली वैल्यू एक्सेस हो जाएगी। मैं करता हूँ इसको सेव और रन। देखिए स्टूडेंट्स, सिर्फ कॉन्टैक्ट अस का कलर चेंज हुआ, यानी कि सिर्फ कॉन्टैक्ट अस के अंदर ही बटन ऐड हुआ। मैं एक काम करता हूँ, ये जितने मेन्यूज है इनके अंदर मैं कुछ मार्जिन भी डिफाइन कर देता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ मार्जिन लेफ्ट 15 पिक्सल। अब मैं काम करता हूँ कि जहाँ पर मैंने बटन के लिए कोड किया है इसके अंदर मैं एक और वैल्यू पास कर देता हूँ, टेक्स्ट हाइफन लाइट। इससे क्या होगा कि टेक्स्ट का कलर बटन के अंदर चेंज हो जाएगा। ये देखिए, अब मैं इसके अंदर पैडिंग भी ऐड कर देता हूँ लेफ्ट और राइट से। तो लेफ्ट राइट से पैडिंग को ऐड करने के लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा px-3 और सेव। ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से दिखा। तो स्टूडेंट्स, अब आप इनमें से किसी भी मेन्यू की वैल्यू को, यानी कि बटन वाली वैल्यू को अगर आप ट्रू करोगे तो डायरेक्ट उसके लिए बटन क्रिएट हो जाएगा, जैसे कि ये अबाउट अस। तो अगर मैं यहाँ पर अबाउट अस के अंदर बटन की वैल्यू को करता हूँ ट्रू, तो देखिए अबाउट अस भी बटन में क्रिएट हो गया। अब मैं इसको वापस से पहले जैसा कर देता हूँ। लेकिन अगर मैं यहाँ पर सर्विसेज के अंदर बटन की वैल्यू को ट्रू करता हूँ तो हमें यहाँ पर सर्विसेज बटन के रूप में देखने को नहीं मिलेगा। क्यों, इसको समझिए। ये जो हेडर की फाइल है इसके अंदर हमें बटन वाली डिजाइन क्यों देखने को मिली, क्योंकि इसके क्लास नेम के अंदर मैंने टर्नरी ऑपरेटर को पास करके यहाँ पर बटन को डिजाइन किया है। लेकिन जो सर्विसेज वाला मेन्यू है वो तो ड्रॉप डाउन के लिए है और ड्रॉप डाउन के लिए मैंने कोडिंग अलग से की है। तो अगर मैं ड्रॉप डाउन के अंदर भी बटन वाली डिजाइन को ऐड करना चाहता हूँ तो मुझे इस टर्नरी ऑपरेटर को यहाँ से कॉपी करना होगा यहाँ तक, और मैं यहाँ पर उसे पेस्ट कर दूंगा और मैंने किया सेव। तो देखिए स्टूडेंट्स, अब इसके अंदर भी हमें बटन देखने को मिला। ये सिर्फ मैंने समझाने के लिए लिखा था, मैं इसको वापस से नॉर्मल कर देता हूँ। अब जब मैं यहाँ से कोड को रिमूव करूंगा तो menu.json के अंदर भी मैं बटन की वैल्यू को वापस से फॉल्स कर दूंगा। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं। तो स्टूडेंट्स, अब यहाँ से आगे हम होम मेन्यू के अंदर के कंपोनेंट का काम करने वाले हैं।
तो अब सबसे पहले कोड में आगे बढ़ने से पहले मैं इस this is footer को यहाँ से रिमूव कर देता हूँ कुछ देर के लिए, क्योंकि अभी हमें उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो फुटर वाला कंपोनेंट कहाँ पर है? App.js के अंदर, यहाँ पर मैंने इसको कर दिया यहाँ से डिलीट। अब देखिए, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि अब मैं होम पेज की कोडिंग को आगे बढ़ाना चाहता हूँ, तो होम पेज के लिए कोड मैंने कहाँ पर लिखा है, ये रहा this is home page. तो ये तो मैंने सिर्फ डेमो दिखाने के लिए लिखा था। होम पेज के अंदर जब बहुत सारा कोडिंग होगा, उस कोडिंग को हम यहाँ पर अगर इस तरह से लिखेंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, होम पेज का एक सेपरेट अलग से कंपोनेंट क्रिएट करेंगे। तो हम कंपोनेंट कहाँ पर क्रिएट करेंगे, इस कंपोनेंट वाले फोल्डर के अंदर, जहाँ पर होम पेज की एक JSX file होगी, होम पेज की एक CSS file होगी और कंप्लीट होम पेज का एक कंपोनेंट होगा जिसको मैं यहाँ पर यूज करूंगा। तो देखिए, कंपोनेंट में मैंने राइट क्लिक किया और न्यू फोल्डर को सिलेक्ट किया, मैंने लिखा होम पेज। कंपोनेंट का जो फर्स्ट लेटर है उसको आप कैपिटल ही रखोगे। अब इस होम पेज के अंदर मुझे दो फाइल्स चाहिए, एक होगी हमारी homepage.css और दूसरी होगी homepage.jsx। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए इस homepage.jsx के अंदर मैं यहाँ पर लिखता हूँ const homepage equal to arrow export default home page। इसके अंदर मैं डिजाइन क्रिएट करता हूँ, तो मैंने लिखा const design equal to parenthesis return design, और यहाँ पर मैं लिखूंगा, मैं एक काम करता हूँ इस बार इसको बोल्ड में लिखता हूँ, न्यू होम पेज, इस तरह से। लेकिन आपको एक बात याद रखनी है कि आप इसको डायरेक्ट नहीं लिखोगे, आप क्या करोगे, फ्रेगमेंट का यूज कर लोगे। अब इसके अंदर आप कोडिंग लिखोगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर होम पेज का कंपोनेंट तो मैंने क्रिएट कर दिया। इसको मैं क्या करूंगा, app.js के अंदर यहाँ पर इंपोर्ट करूंगा, इंपोर्ट होम पेज। ठीक है, अब जहां भी मुझे होम पेज की कोडिंग करनी थी, जैसे कि यहाँ पर, तो इसको मैं डिलीट करके यहाँ पर होम पेज का कंपोनेंट डिक्लेयर कर दूंगा और होम पेज से रिलेटेड जितनी भी कोडिंग है वो मैं यहाँ पर करूंगा। यहाँ पर फिलहाल मैं इसको सेव करके रन करता हूँ और चेक करता हूँ कि आउटपुट में हमें क्या देखने को मिला। देखिए स्टूडेंट्स, वो जो मैंने कंपोनेंट के अंदर क्रिएट किया था न्यू होम पेज, हमें ये वाला देखने को मिला, बिल्कुल सही। अब ये जो होम पेज है ये जिस कंटेनर के अंदर है उसकी विड्थ 100% नहीं है, तो मैं एक काम करता हूँ उस कंटेनर को भी डिलीट कर देता हूँ। जैसे कि ये जो होम पेज है ना, ये कंपोनेंट ये किसके अंदर है, ये इस कंटेनर के अंदर है, ये वाला कंटेनर, इसके अंदर होम पेज लॉक है। तो अगर मैं यहाँ से इस कंटेनर को रिमूव करता हूँ यहाँ से भी, तो अब इसकी विड्थ जो होगी वो 100% हो जाएगी। अगर मैंने यहाँ से कंटेनर को रिमूव किया तो अब मुझे इसके इंपोर्ट स्टेटमेंट की भी कोई ज़रूरत नहीं है, तो मैं इसको भी यहाँ से रिमूव कर दूंगा और फिर मैं करूंगा इस फाइल को सेव और रन। देखिए अब इसकी विड्थ 100% है। अब मैं क्या करता हूँ कि ये जो होम पेज की फाइल है इसके अंदर CSS को ऐड कर लेता हूँ, जो कि मैंने होम पेज के लिए क्रिएट किया है।
homepage.css। अब इससे रिलेटेड जो भी डिज़ाइन मुझे क्रिएट करनी होगी वो मैं यहाँ पर कर सकता हूँ CSS के अंदर। देखिए इस डेमो कंटेंट को मैं यहाँ से इस वक्त डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं एक div element को स्टार्ट करता हूँ और इस div element के क्लास नेम प्रॉपर्टी की वैल्यू होगी video-box। इसके अंदर मैं एक वीडियो चलाऊंगा। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, वीडियो टैग का यूज करूंगा और इसकी विड्थ को मैं कर दूंगा 100%, 100% और इसके अंदर मैं सोर्स टैग का यूज करूंगा। तो इसके सोर्स में मैं वीडियो कहाँ से दूंगा, अब तक तो मैंने कोई वीडियो यहाँ पर रखा नहीं। स्टूडेंट्स यहाँ पर डेस्कटॉप पर मेरे पास एक वीडियो है, इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से भी इसको डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, फिलहाल मैं क्या करूंगा, इस वीडियो को यहाँ से करूंगा कॉपी और जो हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर है इसके अंदर पब्लिक के अंदर मैं इसको कर दूंगा पेस्ट। अब मैं यहाँ पर क्या करूंगा, इस SRC के अंदर मैं लिखूंगा myvideo.mp4 और मैं इसका आउटपुट आपको दिखाता हूँ। तो देखिए ये कुछ ऐसा देखने को मिला। अब मैं यहाँ पर एक और div tag use करता हूँ जिसके क्लास नेम प्रॉपर्टी की वैल्यू होगी ओवरले। अब मैं इसको CSS में थोड़ा सा डिजाइन करता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ से वीडियो बॉक्स को करूँगा कॉपी और इसको CSS में ऐड करूँगा। इसकी जो पोजीशन है वो होगी एब्सोल्यूट। यहाँ पर मैं रखता हूँ टॉप 0 और लेफ्ट 0। इसकी विड्थ मैं चाहता हूँ कि 100% हो और इसकी मैं कुछ हाइट डिफाइन कर देता हूँ। मैंने लिखा 500 पिक्सल। इसके बाद मैं चाहता हूँ कि ये ओवरफ्लो ना करे, तो मैं क्या करूँगा, लिखूंगा ओवरफ्लो हिडन, यानी कि ये बॉक्स के बाहर ओवरफ्लो ना कर जाए। इसके बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ओवरले का यूज़ करूँगा जो कि मैंने सेकंड डिव एलिमेंट के लिए लगाया है। और इसके बाद मैं यहाँ पे पास करूँगा पोजीशन एब्सोल्यूट, यहाँ पर भी होगा टॉप 0 लेफ्ट 0। इसकी जो हाइट और विड्थ है वो होगी 100 100% और इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो होगा RGBA format में। तो मैंने लिखा RGBA 0 0 0 और 0.8। देखिए मैं इसको सेव करता हूँ तो हमें आउटपुट में कुछ ऐसा देखने को मिला। मैं इसकी हाइट थोड़ी सी इंक्रीज कर देता हूँ। मैंने यहाँ पर हाइट में लिखा 720। ठीक है, अब इतना ठीक है। अब देखिए हमारा जो मेन्यू बार था वो इसके पीछे चला गया। तो मैं क्या करूँगा, ये वाला जो वीडियो बॉक्स है इसको मैं मेन्यू बार के पीछे लगाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेन्यू बार जो है वो इससे ऊपर की तरफ हो। तो यहाँ पर मैं इस वीडियो बॉक्स को मेन्यू बार के पीछे रखने के लिए लिखूंगा z index -1 और सेव। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए मेन्यू बार यहाँ पर ऊपर की तरफ आया। स्टूडेंट्स अब हम इस मेन्यू बार को थोड़ा सा डिजाइन करते हैं। तो ये जो मेन्यू बार है इसकी कोडिंग कहाँ पर है, इस हेडर में। तो देखिए इस हेडर के नेव बार के अंदर जो मेन्यू बार की कोडिंग की गई है उसके अंदर यहाँ पर bg equal to light लिखा हुआ है, इस वजह से वहां पर मेन्यू बार का कलर लाइट दिखाई दे रहा है। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ डार्क और फिर मैं इसको सेव करता हूँ, देखिए हमें मेन्यू बार का कलर डार्क में देखने को मिलेगा। लेकिन मान लो कि अगर मैं यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखता, इसको डिलीट कर देता हूँ और सेव करता हूँ, तो देखिए मेन्यू बार के अंदर अब हमें कोई भी कलर देखने को नहीं मिल रहा। अब मैं क्या करता हूँ, इसके जो फॉन्ट्स है इसका कलर मैं व्हाइट करता हूँ। तो ये कौन सी फाइल है, header.jsx। तो मुझे इसकी header.css में जाना होगा। तो ये रही header.css। यहीं पर हमने मेन्यू को थोड़ा सा पहले भी डिजाइन किया हुआ है ना, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ कलर और वाइट। इस वक्त अगर मैं इस फाइल को रन करूँ तो हमें कलर वाइट देखने को नहीं मिलेगा। देखिए हमें कलर वाइट देखने को नहीं मिला क्योंकि इसकी डिफॉल्ट बूटस्ट्रैप की जो फाइल होगी वहां पर ऑलरेडी कलर मौजूद होगा। तो अगर मैं अपनी तरफ से कलर वाइट करना चाहता हूं तो यहाँ पर मैं इंपोर्ट कीवर्ड का यूज कर लूंगा और फिर मैं इसको करूंगा सेव। अब देखिए वाइट कलर देखने को मिला। मैं एक काम करता हूँ, इसके अंदर से इस फॉन्ट वेट बोल्ड को रिमूव कर देता हूँ, ये अच्छा नहीं लग रहा, और सेव। अब ठीक है, परफेक्ट। अब इस ब्रांड नेम को भी मैं वाइट करना चाहता हूँ तो मैं इसी को यहाँ से कॉपी करके पेस्ट कर दूंगा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए हमारा मेन्यू थोड़ा सा अट्रैक्टिव लग रहा है। मैं क्या करूंगा, इस मेन्यू बार के नीचे एक बॉर्डर डिस्प्ले करना चाहता हूं, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा header.jsx में। देखिए ये जो ऊपर की तरफ इतनी सारी फाइल्स ओपन हुई है ना, इसमें आप कंफ्यूज मत होना, मेरी बात को ध्यान से सुनिए। header.jsx और header.css, इसके अंदर हमारे मेन्यू बार का कोडिंग लगा हुआ है, तो आप फिलहाल सिर्फ इस पे ही फोकस करो। मैं क्या करूंगा, यहाँ पर लिखूंगा क्लास नेम और इसके अंदर मैं लिखूंगा बॉर्डर बॉटम और सेव। तो देखिए यहाँ पर आपको बॉर्डर देखने को मिला। अब देखिए यहाँ पर एक छोटी सी प्रॉब्लम हो गई है, ये जो मेन्यू का कलर है ये तो हमने व्हाइट कर दिया, लेकिन इस ड्रॉप डाउन का कलर, इसके मेन्यूज का कलर भी व्हाइट हो गया क्योंकि मैंने इसको यहाँ से CSS के अंदर से ऐड किया था। तो मैं क्या करता हूँ, इसको रिमूव कर देता हूँ और हम इसको डायनेमिकली ही कलर करते हैं। तो स्टूडेंट्स वो जो मेन्यूज है उसको हमने यहाँ से रिटर्न करवाया है और ये यहाँ पर से रिटर्न होकर कहाँ जा रहे हैं, नो ड्रॉप कंपोनेंट के अंदर, यानी कि यहाँ पर। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से कलर को भी रिटर्न करवाता हूँ। मैंने लिखा कलर प्रॉपर्टी और वाइट। अब यहाँ से अगर कलर भी रिटर्न हुआ है तो इसका मतलब है कि इस डेटा के अंदर कलर वाइट रिसीव हुआ होगा। मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर टेम्पलेट लिटरल का यूज कर लेता हूँ। मैंने लिखा स्टाइल इक्वल टू और यहाँ पर मैं जेसन का यूज करूंगा। कलर कौन सा होगा, डेटा के अंदर से कलर प्रॉपर्टी को एक्सेस करो और सेव। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर व्हाइट कलर हो गया। अब मैं इस ड्रॉप डाउन के लिए कोडिंग करूंगा, यानी कि ये जो मैंने यहाँ पर सर्विसेज लिखा हुआ है इसको व्हाइट करूंगा, लेकिन इसके अंदर जो ड्रॉप डाउन है ये तो एज it is ऐसा ही रहेगा। तो स्टूडेंट्स ये वाला जो पोर्शन है इतना सा सर्विस 1 2 3, इसका कोडिंग हमें कहाँ से मिल रहा है, इस विथ ड्रॉप के अंदर ये जो मैंने रिटर्न करवाया है ना नो ड्रॉप, इसी के अंदर तीन ऑब्जेक्ट्स है, सर्विस 1 2 और 3 इसके लिए। तो अगर मैं यहाँ पर पास कर देता हूँ कलर इक्वल टू ब्लैक और फिर मैं इसको करता हूँ सेव, तो देखिए अब इसका कलर जो है वो ब्लैक ही रहेगा। आपको इसमें ज्यादा कुछ चेंजेस इस वजह से देखने को नहीं मिला क्योंकि हमने यहाँ पे
इस मेन्यू बार को बनाने के लिए बूटस्ट्रैप वगैरह का भी यूज़ किया है। देखिए अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ रेड और फिर मैं इसको करता हूँ सेव, तो देखिए स्टूडेंट्स अब इसका कलर हो गया रेड, लेकिन ये थोड़ा सा लाइट रेड है, ये वो डार्क रेड नहीं है, क्योंकि इसके अंदर हमने बूटस्ट्रैप वगैरह का भी इस्तेमाल किया है। तो अगर आप चाहो तो इसको चेंज कर सकते हो। मैं काम करता हूँ इसको सिर्फ ब्लैक ही रहने देता हूँ। अब ठीक है, अब मैं इस सर्विसेज के लिए कोड करूंगा। अब देखिए सर्विसेज का कोडिंग वो हमें यहाँ से मिल रहा है नेव ड्रॉप डाउन के अंदर से। तो मैं काम करता हूँ इस आईडी को यहाँ से करता हूँ कॉपी, हेडर में करता हूँ पेस्ट और कलर में इसका कर देता हूँ वाइट और सेव। तो देखिए अब ये जो सर्विसेज है वो भी हमें वाइट में देखने को मिला। अब ये कोड बिल्कुल परफेक्ट है। स्टूडेंट्स अब मैं इस प्रोजेक्ट में आइकॉन्स को ऐड करना चाहता हूँ, तो इसके लिए मुझे फॉन्ट ऑसम नाम से एक लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना होगा। तो मैं क्या करूँगा, इस प्रोजेक्ट को कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर से कट करूँगा और मैं यहाँ पे लिखूंगा npm install font-awesome और एंटर। तो फॉन्ट ऑसम की जो लाइब्रेरी है वो यहाँ पर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगी। और देखिए ये इंस्टॉल हो गई। अब मैं इस प्रोजेक्ट को फिर से रन करता हूँ। मैंने लिखा npm start। ठीक है, ये प्रोजेक्ट दोबारा ओपन हुआ। अब मैं इसके अंदर आइकॉन को ऐड कर सकता हूँ। तो स्टूडेंट्स अब मैं क्या करता हूँ, फॉन्ट ऑसम की जो लाइब्रेरी हमने इंस्टॉल की है उसको यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ। देखिए अगर मैं इसको यहाँ पे हेडर वाली फाइल में इंपोर्ट करूंगा तो हम उसका यूज सिर्फ हेडर में कर सकेंगे, लेकिन मैं क्या करूंगा, app.js नाम का ये जो टेम्पलेट है, अगर मैं डायरेक्ट इसको टेम्पलेट के अंदर ही इंपोर्ट करूंगा तो फिर मैं इसको पूरे प्रोजेक्ट में कहीं पर भी यूज कर सकता हूं। तो ये प्रोजेक्ट हमारा इंस्टॉल कहाँ पर हुआ होगा, नोड मॉड्यूल्स फोल्डर के अंदर। तो देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा फॉन्ट ऑसम, ये रहा। इसके अंदर से CSS और इसके अंदर से font awesome .min.css, हमें यहाँ तक पहुंचना है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा import font awesome slash css slash font awesome .min.css और ये हो गया इंपोर्ट। तो स्टूडेंट्स अब यहाँ पर सवाल यह है कि आप आइकॉन का नेम कैसे पता करोगे, आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सा आइकॉन आपको अपने प्रोजेक्ट में ऐड करना है। तो स्टूडेंट्स आइकॉन का नेम पता करने के लिए आप यहाँ पर लिखोगे फॉन्ट ऑसम 4.7 और यहाँ से 4.7 की साइट को ओपन कर लोगे। तो देखिए यहाँ पर बहुत से आइकॉन्स है, आपको जो भी आइकॉन पसंद है, जो भी आइकॉन आपके कंटेंट के साथ मैच कर रहा है, आप उसको यहाँ से कॉपी करोगे और अपने प्रोजेक्ट में ऐड कर दोगे। देखिए अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ I tag और इसके अंदर मैं क्लास नेम लिखता हूँ फा। अब मैं यहाँ पर वो कोड कॉपी करूंगा जिसका आइकॉन मैं यहाँ पे डिस्प्ले करना चाहता हूँ। तो स्टूडेंट्स मैं यहाँ पर ये वाला आइकॉन डिस्प्ले करना चाहता हूँ, कैरेट अप। तो मैंने इसको ओपन किया और यहाँ से इसको कर लिया कॉपी और पेस्ट, सेव। अब हम आउटपुट चेक करते हैं तो देखिए ये कुछ इस तरह से देखने को मिला। अब मैं इसको सही से अरेंज करने वाला हूँ। अब इसको मैं CSS में सिलेक्ट करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर एक
क्लास नेम की वैल्यू दे देता हूँ एरो अप और सेव। इसको मैं करूँगा CSS में कॉपी और इसको मैं थोड़ा सा डिज़ाइन करूँगा। इसके पोजीशन की वैल्यू होगी एब्सोल्यूट। टॉप में मैं लिखता हूँ -24 पिक्सल, लेफ्ट में मैं लिखता हूँ 20 पिक्सल, इसकी फॉन्ट साइज होगी 40 पिक्सल। इसको सेव करके चेक करता हूँ तो देखिए ये हमें कुछ ऐसा देखने को मिला। मैं काम करता हूँ, टॉप से इसकी वैल्यू कर देता हूँ 27 पिक्सल और इसका कलर मैं कर देता हूँ व्हाइट और सेव। तो देखिए स्टूडेंट्स अब ये कुछ ऐसा देखने को मिला। तो ये जो बॉक्स यहाँ पर दिखाई दे रहा है, मैं इसको CSS में अरेंज करना चाहता हूँ। तो बूटस्ट्रैप क्या करता है, हमें एक क्लास नेम वैल्यू प्रोवाइड करता है जिसको सिलेक्ट करके मैं इस डब्बे को यानी कि इस बॉक्स को अरेंज कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ ड्रॉप डाउन हाइफन मेन्यू, ये हमें CSS की तरफ से मिलता है। देखिए अगर मैं इस वक्त इसका लिखता हूँ बैकग्राउंड कलर रेड और इम्पोर्टेंट, तो देखिए इसका बैकग्राउंड कलर रेड हो गया। फिलहाल मुझे इसका बैकग्राउंड कलर चेंज नहीं करना, बस मुझे इसे अरेंज करना है। देखिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ टॉप 70 पिक्सल और इसकी विड्थ मैं डिफाइन करता हूँ 200 पिक्सल और सेव। मैं टॉप को इम्पोर्टेंट बना देता हूँ और सेव। तो देखिए ये हमें कुछ ऐसा देखने को मिला। टॉप से ये कुछ ज़्यादा ही नीचे की तरफ आ गया। मैं काम करता हूँ यहाँ पे 60 पिक्सल देता हूँ, इतना ठीक है। या फिर मैं काम करता हूँ 63 पिक्सल पर चेक करता हूँ, हाँ अब परफेक्ट है। तो स्टूडेंट्स अब मैं इसके अंदर एनिमेशन भी लगाना चाहता हूँ। जब मैं इस पर क्लिक करूँ तो ये एनिमेट होकर ओपन हो। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर animate.style को ओपन करूँगा और इस वेबसाइट पर आने के बाद मैं इस कमांड को यहाँ से कॉपी कर लूँगा और कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर मैं प्रोजेक्ट को कट करूँगा और एनिमेशन वाले कमांड को पेस्ट करके इंस्टॉल कर लूँगा। तो हमारे प्रोजेक्ट में अब हम एनिमेशन को भी ऐड कर सकते हैं। देखिए अब मैं प्रोजेक्ट को फिर से रन करता हूँ। अब मैं एनिमेशन वाली फाइल को इंपोर्ट कर लेता हूँ। मैंने लिखा इंपोर्ट animate.css folder के अंदर से animate.min.css और सेव। अब मैं उस ड्रॉप डाउन बॉक्स के अंदर एनिमेशन देने के लिए एनिमेशन प्रॉपर्टी का यूज़ करता हूँ और लिखता हूँ फ्लिप इन वाई और सेव। इसके बाद मैं एनिमेशन का ड्यूरेशन देता हूँ, उसका ड्यूरेशन होगा 1 सेकेंड। मैंने इसको सेव किया। अब देखिए मैं क्लिक करके दिखाता हूँ। देखा स्टूडेंट्स ये कितना अट्रैक्टिव लग रहा है। आप चाहो तो अपनी मर्जी से यहाँ पर कोई भी एनिमेशन दे सकते हो। एनिमेशन की प्रॉपर्टी आपको कहाँ से पता चलेगी, ये जो animate.style की वेबसाइट है यहाँ पर बहुत सी लिखी हुई है एनिमेशन की इफेक्ट्स। आप इनमें से जो भी आपको पसंद है यहाँ से रख सकते हो। मुझे फ्लिप इन वाई पसंद आई तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। तो इतना करने के बाद यहाँ पर एक छोटी सी प्रॉब्लम हुई है जिसको हमें सॉल्व करना है। देखिए ये साइट अगर स्मॉल डिवाइस पे ओपन होगी तो इसका जो रिस्पॉन्सिव है वो ख़राब हो चुका है। देखिए ये जो आइकॉन था वो ऊपर की तरफ चला गया, तो हमें इसको भी थोड़ा सा अरेंज करना होगा। देखिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ @media और इसकी मैक्स विड्थ मैं डिफाइन करता हूँ 768 पिक्सल।
यानी मोबाइल और टैबलेट पर ये किस तरह से दिखेगा। मैं इसको करता हूँ यहाँ से कॉपी और पेस्ट। ऊपर की प्रॉपर्टीज को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ क्योंकि इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। और एनिमेशन इसका होगा स्लाइड इन राइट और ड्यूरेशन होगा 0.5s। अब मैं इसको रन करके चेक करता हूँ तो देखिए ये हमें कुछ इस तरह से देखने को मिला, स्लाइड इन राइट हो रहा है। अब बस मुझे इस आइकॉन को अरेंज करना है, तो मैं एरो को यहाँ से करूँगा कॉपी। तो एरो की जो कोडिंग है वो यहाँ पर है, तो मैं इस एरो वाली प्रॉपर्टी को यहाँ से करूँगा कॉपी पेस्ट और मैं इसके अंदर सिर्फ एक ही प्रॉपर्टी का यूज़ करूँगा, टॉप 20 पिक्सल और सेव। अब मैं इसको चेक करता हूँ, देखिए अब ये बिल्कुल सही से अरेंज हो गया। अब इसके बाद homepage.css है, इसके अंदर ये जो वीडियो बॉक्स है मुझे इसको भी थोड़ा सा रिस्पॉन्सिव बनाना होगा। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ @media max width 768 pixel और यहाँ पर मैं सिलेक्ट करता हूँ वीडियो बॉक्स को, इसकी हाइट होगी 300 पिक्सल। मैंने किया इसको सेव और रन। नहीं, थोड़ी और ज़्यादा ऐड करनी होगी, मैंने लिखा 400 पिक्सल। हाँ अब ठीक है, लेकिन इसका कलर देखिए, इस मेन्यू बार का कलर यहाँ पर ब्लैक है। तो अब मैं इसको सेटअप करता हूँ तो देखिए वो वाला जो आइकॉन था वो आपको मोबाइल या टैबलेट पर ही डिस्प्ले होगा। तो बूटस्ट्रैप इसके लिए हमें एक डिफॉल्ट प्रॉपर्टी देता है नेव बार हाइफन टॉगलर, इसका बैकग्राउंड होगा व्हाइट इंपॉर्टेंट। इसको मैं करता हूँ सेव और रन। तो देखिए, तो ठीक है स्टूडेंट्स, इसका कलर यहाँ पर चेंज हो चुका। तो स्टूडेंट्स इतना करने के बाद मैं वीडियो को स्टार्ट करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा ऑटो प्ले। इससे क्या होगा कि जब भी वेबसाइट रन होगी तो हमारा वीडियो जो है वो ऑटो प्ले हो जाएगा। लेकिन मुझे इसमें कोई साउंड इफेक्ट नहीं चाहिए, तो मैं इसमें म्यूटेड प्रॉपर्टी का यूज करूंगा। और मैं चाहता हूँ कि ये वीडियो बार बार चलता ही रहे, तो मैं यहाँ पर लूप का भी यूज कर लूंगा। ये हो गया। अब अगर मैंने इसको इस तरह से लिखा है तो इसका मतलब है कि ये सब ट्रू है, मुझे अलग से इस तरह से लिखने की जरूरत नहीं। वैसे आप चाहो तो लिख भी सकते हो, लेकिन फिलहाल मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ और आपको आउटपुट दिखाता हूँ। तो देखिए हमें इस तरह से आउटपुट देखने को मिला ये। अब मैं इस ओवरले के अंदर यानी कि इस डिव एलिमेंट के अंदर कुछ कोड राइट करता हूं। मैंने एक और डिव क्रिएट किया, इसके अंदर होगा h2 और h1। h2 के अंदर मैं लिखता हूं इंट्रोड्यूसिंग और h के अंदर मैं लिखता हूं रिएक्ट ट्यूटोरियल। इन दोनों ही के अंदर मैं क्लास नेम प्रॉपर्टी का भी यूज करने वाला हूं। तो मैंने यहाँ पर लिखा class name equal to text hyphen light, इसको मैं करता हूँ यहाँ से कॉपी और पेस्ट, इसके अंदर होगा टेक्स्ट हाइफन व्हाइट। अब मैं इसको सेंटर में भी दिखाना चाहता हूं, तो मैं क्या करूंगा, यहां पर लिखूंगा डिफ्लेक्स जस्टिफाई कंटेंट सेंटर और अलाइन आइटम्स सेंटर। अब मैं इसका आउटपुट आपको दिखाता हूं। देखिए ये कुछ इस तरह से देखने को मिला। इस रिएक्ट ट्यूटोरियल के अंदर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ लार्ज टाइटल और इसको मैं करता हूँ इसकी CSS file में सिलेक्ट, यानी कि homepage.css। इसके अंदर मैं लिखता हूँ लार्ज टाइटल और इसकी फॉन्ट साइज होगी 100 पिक्सल और फॉन्ट फैमिली होगी कैलिब्री। मैं इसको सेव करके रन करता हूँ तो देखिए स्टूडेंट्स, ये हमें कुछ इस तरह से देखने को मिला। अब मैं क्या करता हूँ कि यहाँ से इस h2 को कॉपी करता हूँ और पेस्ट करता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ बाय Different Developer, सेव और रन। अब यहाँ पर मैं एक बटन भी ऐड करना चाहता हूँ तो मैं लिखूंगा बटन लर्न मोर। इसके अंदर मैं क्लास नेम प्रॉपर्टी को लगाऊंगा और btn btn hyphen primary, padding top bottom होगी 2 और पैडिंग लेफ्ट राइट होगी 4। ठीक है स्टूडेंट्स, ये कुछ इस तरह से क्रिएट हुआ। मैं इसको ऊपर से मार्जिन थोड़ी सी दे देता हूँ तो यहाँ पर MT-4, अब सही है। तो स्टूडेंट्स I hope कि मैंने आपको जो भी पढ़ाया है वो आपको इस वीडियो में समझ में आया होगा। और आप चाहो तो नीचे मुझे कमेंट करके भी बता सकते हो कि कौन कौन इस सीरीज को शुरुआत से फॉलो करता आ रहा है, और आप मुझे ये भी बता सकते हो कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हो। स्टूडेंट्स, जिस तरह से मैं आपको रिकमेंड करता हूँ उस तरह से आप अगर कोड करोगे तो आप react js में एक्सपर्ट हो जाओगे। बस आपको थोड़ी सी पेशेंस रखनी है क्योंकि रिएक्ट एक दिन में नहीं सीखी जाती। इंटरनेट पर जो वीडियोस होती है रिएक्ट इन वन वीडियोस, उस वीडियो में 2 या 3 घंटे में आपको रिएक्ट पढ़ाई जाती है। वो सिर्फ आपको एक आइडिया दिया जाता है कि रिएक्ट इस तरह से काम करती है, लेकिन रियल वर्ल्ड में अगर आप रिएक्ट में एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो वो एक वीडियो से नहीं बन सकते। वो रिएक्ट इन वन वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए होती है जो सिर्फ आइडिया लेना चाहते हैं कि रिएक्ट एक्चुअली में काम किस तरह से करती है, या फिर उन लोगों के लिए होती है जो ऑलरेडी रिएक्ट जानते हैं, बस वो उसका एक बार रिवीजन करना चाहते हैं। लेकिन अगर आप सच में एक एक्सपर्ट बनना चाहते हो रिएक्ट में तो आपको ये कंप्लीट सीरीज स्टार्टिंग से एंडिंग तक फॉलो करनी होगी। और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो और इस चैनल की इस वीडियो की लिंक भी आप अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। इन वीडियोस को बनाने में मुझे बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है, तो प्लीज इस वीडियो को हो सके तो लाइक भी कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी फॉरवर्ड करना। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।